हेलो दोस्तों मैं राहुल रंजान स्टड़ी इंडिया अड़ा डिजिटल वेफ लर्णिंग में स्वागत करता हूं दोस्तों जैसा कि आप लोग पता इस चैनल पर कंटिन्यू क्लास है और आर्वी जैसी सीवीटी टू का चल रहा था दोस्तों जिसका स्लेवस कंप्लीट हो सभी का मिक्स कोश्चन रहेंगे दोस्तों ध्यान से सभी का मिक्स कोश्चन है और यह टेस्ट डेली मौर्णिंग में दोस्तों नाइट में नाइन पी एम में दोस्तों अपलोड होता है बट यहां पर सम टेक्निकल इसु की बज़े से दोस्तों यहां पर मौर्णिंग में आज जो है नाइन एम में नहीं अपलोड होगे हुआ है जल्द हमाई प्रोवाइट आप लोगों के लिए कर रहा हूं ठीक है दोस्तों और सब्सक्राइब कर लें क्योंकि दोस्तों सब्सक्राइब कर लें क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर बहुत ही अच्छे लेवल का मटेल प्रोवाइड करा जाता है सब्सक्राइब करें घंटी के लेकर जरूर अन रहेगा तभी चैनल पर चैनल लॉंच किया गया दोस्तों इसको भी सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा दोस्तों चैनल पर भी आप लोगो जो है कंटीनू मिलते रहेंगे साथ सब्सक्राइब कर दोस्तों बताँगा उसके बाद दोस्तों आप सभी लोग करते जाएगा और लास्ट में एक कमेंट सेक्सिन फिडवक जरूर दीजेगा आपका 50 में से आपका कितना कोश्चन जो है करेक्ट हुआ है चलिए दोस्तों कोश्चन को सुरू करते हैं फर्स्ट कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा व्यारबाज थर्टी फॉर्स सब्सक्राइब करें चार आपके सामने दिया गया है वैसे इस कोश्चन करेक्ट अंसर की बात करते हैं ऑप्सन सी करेक्ट अंसर होगा नेक्स शेकंड नंबर कोश्चन आप से पूछा जा रहा है ध्यान से देखिएगा वाई वीच डेट इंप्लिमेंटेशन ऑफ द वन उन्स वाई ऑस सेंट्रल गौश्मेंट किंद सरकार द्वारा दोस्तो जारी किया गया मतलक कहने का मतलु किस दीकिस डेट तक दोस्तों यह रहा हो जाएगा वह आपसे पुछा जा रहा है वहल यूड नेशन वन रासन कार्ट इस को कि दो सब्सक्र थर्ड नम्मर कोश्चन आप से पुछा जा रहा है ध्यान से देखिएगा in which year NASA has announced to send its mission on Saturn satellite Titan कहने का मतलब दोस्तों NASA ने किस बर्ष में सनी के उपगरा Titan पर अपना mission भेजने की घोषना किया है सभी लोग कमेंट कीजिएगा चार आपके सामने दिया गया है दोस्तों सभी का mixed question इस वीडियो में आपको दिखने को मिलेगा और डेली प्रैक्टी सेट लगाने का हैविट बनाएए आपको एक्जाम तक प्रैक्टी सेट मिलता रहेगा किस देश ने सरकारी नौकरी के लिए डोप टेस्ट अनिवार्ज कर दिया है सभी लो कमेंट कीजिएगा फोर्थ नम्मर कोश्चन करेक्ट अंसर के बाद करते हैं दोस्तों आप्शने करेक्ट अंसर होगा बंगलादेश नेक्स्ट कोश्चन फिफ्ट नम्मर कोश्चन वे यह कोश्चन को ध्यान से देखिए दोस्तों भीच आफ फोलोविंग प्रोड़क्ट हैज बिन इन दर निव रिसेंटली निव रिसेंटली ड्यू टू फॉर्मिलें बिंग मिक्ष कहने का मतलब दोस्तों निन में से कौन सहत्पाद हाली में फर्मलीन मिसरीत होने के कारण चर्चा में रहा था सब्सक्राइब दोस्तों फिफ्ट मचली आप सैं से कोचन का क्रेक्ट अट रोगा नेक्स्ट कोश्चन के और बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट कोश्चन आपसे पुछा जा रहा है ध्यान से देखिएगा बर्क डन इन ए फ्री इक्सपेंशन प्रोसेस इस स्वतंतर परसार प्रकिरिया में किया गया कार्ज होता है क्या होता है दोस्तों सभी लोग कमेंट करें करेक्ट रंसर की बात करते हैं आपसेन ये करेक्ट रंसर होगा सुनने होता है जीरो होता है next question the internal energy of an ideal gases एक अदर्स गैस का आंत्री कुर्जा होती है क्या होती है internal energy of an ideal gases correct answer की बात करते हैं दोस्तो option ये correct answer होगा function of temperature only cable ताप मान का फलन होता है दोस्तो option ये correct answer होगा next question पर ये 8 number question वीडियो को last तक जरूर देखिएगा skip मत किजिएगा the process in which no heat enter or leave the system is called परकिरिया जिसमें उश्मा का आदान परदार नहीं होता है उश्मे क्या कहते हैं दोस्तो चार option आपके शामने दिया गया है सभी लोग comment करें 8 number question आपके screen पर दिख रहा होगा correct answer की बात करते हैं दोस्तो option C correct answer होगा ice and trophy ज्यान दीजेगा इस question का correct answer होगा next question बहिए दोस्तो next question 9th number question आपसे पुछा जा रहा है फड़ा फट सभी लोग answer दीजे the heat flow through solid only white ठोस में उश्मा का बहौ किसके द्वारा होता है सभी के द्वारा कमेंट करें 9th number question सभी के द्वारा कमेंट आना ची जितने student live देख रहा है 10th number question सभी लोग करेंट अंसर के बात करते हैं दोस्तों करेंट रहा होगा कंडंसेशन चालन के परकिरिया के द्वारा दोस्तों आपसें ने करेंट रहोगा चले 10th number question पर यह दोस्तों इस question को जो है जो मैं question अभी टेस्ट में आपको करवा रहा हूं इसका जो explanation नहीं दे रहा हूं दोस्तों क्योंकि maximum explanation के साथ इस चैनल पे separate master वीडियो को देख लीजिएगा क्योंकि यह टेस्ट है दोस्तों हम लोग सॉर्टेट में यहां पर point to point को डिसक्स करते हुए चलेंगे next question को बढ़ते हैं सेफ्टी रीले यूट इने ट्रांसफोर्मर एकटर इस्तिमाल किया जाने वाले सुरक्षा रीले के रूप में कार्ज करता है क्या कार्ज करता है सेविलो कमेंट करें इस कोचन का करेक्ट असरो का दोस्तों बुक्षोल जो रीले और कम्पिटर का सभी का माश्टर वीडियो प्रवाइड करा दिया गया है एकजाम देने से पहले वो वीडियो को देख करके जाएगा ग्यारा नंबर कोर्चेन पर एए 50 वहां ग्यारा नंबर के क्या है इंपूट डिवाइस है ऑप्शन होगा नेक्स्ट 12 नंबर कोर्चेन पर एए ध्याद में से देखेगा 12 नंबर कोर्चेन बीच आफ दास फॉल्विंग जिनो ट्रू बाउट कैच मेमर के बारे में शही नहीं है करेक्ट अंसर होगा ऑप्शन डी सिक्यूएंसल एसस मेमरी यह दोस्तों स्टेटमेंट कैचे मेमरी के बारे में गलत बोल रहा है नेक्ट कोचन पर यह तेरा नंबर कोच्चन इस कोच्चन का करेक्ट अंसर होगा दोस्तों आड्रेस बस दीजे बाइलेटरेल ऑप्शन भी इस कोच्चन का करेक्ट अंसर होगा नेक्स्ट कोच्चन चौदा नंबर कोच्चन पर यह एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज विच इनेवल एक प्रोग्रामर टू राइट प्रोग्राम दैट और मोर और लेस इंडिपेंडनेंट अफ पार्टिकुलर टाइप ऑफ कंप्यूटर इस कोड एक प्रोग्रामिंग्वेज का नेक्स्ट कोच्चन पंदरन नंबर कोच्चन पर यह क्लास इप अड्रेस यूज हाउ मैंने बीट फॉर नेटवर्क आइड़ी से वह लोग कमेंट करें क्लास इप अड्रेस में दोस्तों आप से पुछा जा रहा है कि हाउने बीट फॉर नेट इंब्र कोच्चन आप से पुछा जा रहा है ध्यान से डिखिए डवलू तरी स्टेंट फोर डबलू तरी सी का मतलब क्या होता है सभी लोग कमेंट कि जेगा कंप्यूटर का सेपरेट मास्टर विडियो में सभी कोच्चन दोस्तों करवाया गया है सभी करवाया करें W3C, Stanford, W3C का मतलब क्या होता है दोस्तो W3C का मतलब होता है World Wide Wave Consortium और सेने करेक्ट अंसर होगा World Wide Wave Consortium नेक्स्ट कोश्चन 17 नंबर कोश्चन बेरे ये कोश्चन को ध्यान से देखिए Which one of the following set of elements has same number of balance electron वो कौन सा इलमेंट है दोस्तों जिसका सेम नंबर और बैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो सेट आपको बताना है कि करेक्ट अंसर होगा लिथियम सोडियम पुडैसियम आप्संस इस कोश्चन का करेक्ट अंसर होगा प्रियोडिक टेवल से प्रेट दोस्तों यहां पे के लिए कार्वन डियक्षाइड को उपलब्द कराता है से विलोग कमेंट करें एटी नंबर कोश्चन के बात करते हैं दोस्तों इस कोश्चन करेक्ट अंसर ऑप्सेन भी होगा अस्टो मेटा यह कोश्चन दोस्तों MTS का भी जो करेंट में एकजाम हो रहा है उसमें भी जो प्राप्त होता है दोस्तों चार आपके सामने दिया गया है सभी लोग कमेंट करें फूड चैन की बात हो रहा है आपका मास्टर वीडियो इन्वार्मेंट में जो है फूड चैन से रिलेटेड पुरा डिटेल में एक स्प्लानेसर के साथ वीडियो मिल जागा 19 नंबर कोश और यह कोशन आप से पूछा जा रहा है ध्यान सा देखिएगा है को तो अधूर्चन है दोस्तों प्रोसेशिंग टाइम इस लिस्ट को सब्सक्राइब करता है वह आप से पुछा जा रहा है सभी लोग इस को सब्सक्राइब करें सभी दोस्तों कम्प्यूटर का कै कहने का मतलँ किसी कम्प्यूटर का उप्रेटिंग संथा और निम्लिखित में से किस के भी consolidate इंटरफेस के रूप में कार्ज करता है software और किसके बीच दोस्तों यह दोनों जो है इंटरफेस होता है वह आपसे पुछा जा रहा है software और hardware के बीच इंटरफेस होता है option is question का correct answer होगा next question पर यह 23rd number question ध्यान से देखिए आइसी चीप ध्यान से देखिएगा दोस्तों आइसी चीप यूट इन कंप्यूटर आर इजुएली मेड़ अप आप कंप्यूटर में प्रियोग होने वाला एक क्रित परिपत्त कहने का मतलाव आइसी चीप दोस्तों स्रधारान्ता बना होता है किस चीज का बना होता है सभी लों कमेंट करें यह जब बना होता है दोस्तों सिलीकॉन का होता है ठीक है ऑप्षन भी करेक्ट अंसर होगा नेक्स ट्वन्टिफूर नंबर कोशन पर यह दोस्तों ध्यान से देखिएगा इने कंप्यूटिंग डिवाइस मेंगा हर्ज is mentioned in the specification it refers to a computing युक्ति में में अलवित किया जाता है थोड़ा सा हिंदी अटपटा है ध्यान से देखिएगा इन कंप्यूटिंग डिवाइस मेंगा हर्ज is mentioned is the specification it refers to क्या होता है दोस्तों मेंगा हर्ज जो है clock speed को जो है इंडिकेट करता है clock speed जो है मापता है option c correct answer होगा 24 का correct answer clock speed होगा next question 25th number question पर ध्यान से देखिएगा digital computer can be made using इन में से किसका प्रयोग करके digital computer बनाया जाता है सब्सक्राइब कमेंट किजिएगा 25th number question दोस्तों इन में से किसका प्रयोग करके digital computer को बनाया जाता है वहाँ पे दोस्तों flip-flop को यूज किया जाता है और digital computer बनाया जाता है option एक correct answer होगा next question 26th number question बहुत अच्छा question है और अक्षरी जाओं पूछा जाता है person is called a computer literate if he and she just able to कहने का मतला दोस्तों कोई व्यक्ति computer का सक्षर कहलाता है वो उसको क्यों बोला जाता है दोस्तों क्योंकि वह क्या होता है सभी लोग comment करें जदी वह सक्षमों के वल किसमे सक्षमों काम कर करने में सक्षमों किसमें दोस्तों वह आपसे पूछा जा रहा है वह होता है रंड नीड बेस्ट अप्लिकेशन को चलाने के लिए अगर जानता है तो हम उसको जो है computer का सक्षर विक्तिव बोल सकते हैं option के अनुसार option is question का बिलकुल correct answer हो जाएगा next question को बढ़ते हैं 27 number question जाना जाता है किसके रूप में जाना जाता है सभी लोकमेंट किजेगा प्रोसेश डाटा इज नोन एज इनफोर्मेशन option बीस question का correct answer होगा next question को बढ़ते हैं 28 number question आप से आईए दोस्तों को ध्यान से पढ़िए परयाबरन environment किस से बनते हैं सभी लोकमेंट करें environment किस से बनत क्यानि all of these correct answer होगा दोस्तों environment परयाबरन जो है जिविए घट को भू अक्रिती अजयब घट को इस सभी के मिल करके बनता है option D correct answer होगा next question पर ये question को ध्यान से देखिए nature cleaners आर प्रकृति के शफाई कर्मी इन में से कौन सा है प्रकृति के शफाई कर्मी सभी लोकमेंट करे कौन सा है दोस्तों प्रकृति के शफाई कर्मी डिकंपोजर को जाना जाता है option C correct answer होगा next question 30 number question पर ये ध्यान से देखिएगा एक correct food chain is correct food chain आपको बताना है दोस्तों खादिस रिंखला सही खादिस रिंखला correct food chain को बताना है थर्टी नम्बर कोश्चन correct answer के बात करते हैं दोस्तों option A correct answer होगा producer उसके बाद हर्वी बोरस उसके बाद कार्णी बोरस कहने का मतलब दोस्तों उत्पादक शाकाहारी और देनमांसाहारी option A इस question का बिलकुल correct answer होगा नेक्ट कोश्चन पर यह 31 नमबर कोश्चन को ध्यान से देखिए दोस्तों a natural region has the similarity of एक प्रकृतिक छेत्र में किसकी समानता होती है सभी लोग कमेंट किजिएगा 31 नमबर कोश्चन आपके screen पर दिख रहा होगा दोस्तों सभी के द्वारा कमेंट आना चाहिए और जो student और हो शके तो वाट्सप ग्रूप पे शेर करने कोशिश किजिएगा ठीक दोस्तों ताकि और भी स्टुडेंट को विनफिट हो सके इस चैनल पर जल्द ही एंटी पीसी और ग्रूप डी का क्लास अज भी स्टार्ट होने वाला है कि नेच्चुरल रीजन है इस सेमिलरी टीक सभी लोग कमेंट किजिएगा 31 नंबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा इस कोश्चन का करेक्ट अंसर के बात करते हैं ऑप्शन सी करेक्ट अंसर होगा क्लाइमेट और नेच्चुरल वेजिटेशन कहने का मतलब द करा दो दोस्तों यह जो डैग्राम है ellay、ट्रेंप्स , अ 15 लार्ज फिस नीचे दिये गए शब्द अर एक को परदर्सित करता है किसेशत को इंडिट करा रहा है किस चीज़ को जिंगा मचली छोटी मचली बड़ी मचली इस चीज को इंडिकेट कर रहा है सभी लोग को indicate कर रहा है बहुत से लोग यहां पर फूड चैन भी लगा देते हैं लेकिन दोस्तों एक्वेटिंग लिविंग बिंग यहां पर नहीं रहेगा तब ही आप फूड चैन लगाएगा तो आपका पर रिक्ट अंसर होगा अगर एक्वेटिंग लिविंग यहां पर रहेगा ज उषक तत्वों का जीवों तण उसका अजयाविक परहवरण के साथ चक्रिय को कहते हैं उस्थे वोला जाता है उस्थे सभी लोग साङे बोला जाता दोस्तों पर आप वšकन के ammonia का बेवशाइक निर्मान किस परकिरिया से होता है सबीलों किजिएगा ammonia is prepared commercially by the ammonia का निर्मान किस परकिरिया द्वारा होता है दोस्तों सभी के द्वारा कमेंट आना चाहिए करेक्ट अंसर की बात करते हैं option भी करेक्ट अंसर होगा है वर प्रोशेश नेक्स्ट को बढ़ते हैं दोस्तो 35 35 नमबर कोशन आप से पुछा जा रहा है ध्यान से देखिए कि दोस्तों यह भी कोशन मैं include कर दिया हूं क्योंकि एक कोशन को कैसे कैसे घुमा करके पूछ दिया यह है ऊंता है ऑप्सक्क और क्रेक्ट अंसर होगा time would next 1989 को से कोट देखिये कोशन आकव क्लोरीन गैस कोक्व्हक यूग में से किसके निर्वान में किया जाता है सभी के दा üzवार्र कमेंट आना चाहे एक क्लोरीन गैस की बात होरा दोस्तों क्लोरीन गैस में दोस्तों bleaching powder का यूज़ गया जाता है option C is question का correct answer होगा chlorine gas is used in the manufacture of bleaching powder क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ध्यान से देखिएगा यहाँ पर bleaching powder आप से क्या पूछा है chlorine gas is used to manufacture of bleaching powder का यूज़ क्या जाता है दोस्तों क्या होता है equation भी आपको याद होना चाहिए L2 plus H2O बनता है ठीक है यानि हम लोग को शिय ओशियल 2 bleaching powder का निर्मान होता है option C is question का correct answer होगा next question पर यह 37 number question question को ध्यान से देखिए nitrogen is used to fill electric bulb because it nitrogen का प्रयोग विद्यूत बलूव में किया जाता है क्यों किया जाता है आप लोग कमेंट करें क्योंकि दोस्तों it does not support का मसन दहन को support नहीं करता है इसलिए किया जाता है option C is question का correct answer होगा next question पर यह 49 number 38 number question को ध्यान से देखिए which one of the following oxide of nitrogen is also known as laughing as nitrogen के निम्न oxide में से किस्को laughing as के रूप में जाना जाता है सभी लोग कमेंट किजिएगा दोस्तों correct answer के बात करते है option D correct answer होगा N2O nitrous oxide ठीक है दोस्तों ध्यान से देखिएगा nitrous oxide laughing as के रूप में जाना जाता है और यह NO2 है दोस्तों यह nitrogen dioxide है और यह क्या है और यह क्या है एंट्व फाइव है nitrogen पेंटा ओक्षाइड है फाइव है तो और यह NO2 क्या है दोस्तों nitric oxide है next question क्यों बढ़ते हैं 49 नमबर question को ध्यान से देखिए दोस्तों आप से पूछा जा रहा है उसे absolute zero temperature बोला जाता है क्या बोला जाता है absolute zero temperature option बीस को करेक्ट अंसर होगा ideal gas equation नमर जानते हैं PV is equal to nrt दोस्तों ठीक है absolute zero temperature इस question का करेक्ट अंसर होगा 40 नमबर question पर यह द्यान से देखिए और यह numerical को solve करने का कोशिच किजिए इस टाइब के numerical इस चैनल पर करवाया गया है और अक्षर जावों में पूछा जाते है एक फर्पेक्ट एक पर्फेक्ट गैस ट्वंटी सेवन डिग्री सी इज हीटेट एट एक कॉंस्टेंट प्रेसर तिल इस भावलूम बिल डवल दफाइनल टंप्रेचर इस क्या होगा सभी लोग इसको न एड़ कर दिजिए 272 प्लस 273 एड़ कर दिजिए 373 10729 10 यान कहने का मतलब दोस्तो 300 केलवीन आ जाएगा टेमपरेचर 300 केलवीन आ जाएगा और हम लोग नियत दा पर दोस्तों एक एक एक्क्वेशन जानते हैं क्या एक्क्वेशन जानते हैं भीवन अपॉन टीवन हैं और भीवन को क्या भॉलम क्या हो रहा है भॉलम डवल हो जा रहा है उसको रहने दीजिए और टेमपरेचर कितना है 300 केलवीन है 300 भीवन क्या हो रहा है भॉलम डवल हो जा रहा है यानि टू भीवन हो जागा और टेमपरेचर है जिस टेमपरेचर टीटू हो जागा यह भीवन से ये वीवन कैंसील हो जाएगा त्यास से दोस्तो टी टू बरावर किया आजाएगा थिर्य हंडेट गुने दो यानी छेसेच्व आजाएगा तो 600 हम लोग को क्या आया दोस्तो 600 आम को केले में कि क्यों कनgesch η टंपरेचर को ले degree centigrade में आ जाएगा जो की option B में given है option B कोश्चन का बिल्कूल correct answer हो जाएगा ठीक है दोस्तों option B कोश्चन का correct answer होगा next question पर आईए एक तालिस नंबर कोश्चन को ध्यान से देखिए the characteristic equation of a gas PV is equal to nrt hold goods for अभी लाक्षिनिक gas शमिकरन PV is equal to nrt किस गैस के लिए शही प्रकार से लागू होता है सभी लोग कमेंट किजिए का एक तालिस नंबर कोश्चन बहुत अच्छा कोश्चन है दोस्तों सभी के द्वारा कमेंट आना चाहिए करेक्ट अंसर की बात करते हैं करेक्ट अंसर होगा option c यह जो है ideal gas equation है option 6 कोश्चन का करेक्ट अंसर होगा नेस्ट कोश्चन पर आई यह कोश्चन है 42 नंबर which of the following is not a chemical changes इन में से कौन सा रशायनिक परिबरतन नहीं है सभी लोग कमेंट किजिएगा करेक्ट अंसर की बात करते हैं दोस्तो option b करेक्ट अंसर होगा electrolysis of acidified water electrolysis of acidified water दोस्तो यह जो है chemical changes नहीं है option b करेक्ट अंसर होगा रशायनिक परिबरतन अमली क्रीत जल का बैद्यू तब घटन नहीं है दोस्तो ठीक है जबकि दोस्तो combustion of fuel, oxidation, rusting of iron, glowing of platinum bar यह सभी दोस्तो chemical changes यह सभी क्या है रशायनिक परिबरतन है लेकिन electrolysis of acidified water यह दोस्तो यह नहीं है यह बैद्यू तब घटन नहीं है कहने का मतलब दोस्तो option b करेक्ट अंसर होगा electrolysis of acidified water next question क्यों बढ़ते हैं next question 43 number question आप से पुछा जा रहा है ध्यान से देखिएगा question है the percentage of carbon in co2 co2 में carbon की percentage क्या होता है दोस्तों बहुत ही simple question है और बहुत वारी करवाया गया सभी लोग comment किजिएगा the percentage of carbon in co2 कितना होता है सभी के द्वारा कमेंट आना चाहिए दोस्तों कुछ नहीं करना है co2 में क्या है दोस्तों एक carbon है plus क्या है दू oxygen है है ना एक carbon plus 2 oxygen कारवन का कितना होता है दोस्तों 12 होता है oxygen का कितना होता है एक सब्सक्रावर क्या जाएगा दोस्तों निकाल दीजिए एक सब्रावर क्या जाएगा यानि कहने का मतलब क्या जाएगा आपका 27.3 परसेंट आएगा दोस्तों जो के option डी में given है चले नेक्ट कोशन के बढ़ते हैं 24 नमबर कोश्चन को ध्यान से देखिए कोश्चन आपसे पूछा जा रहा है बीच गैस इस रिलीज्ट भेन वाटर इस एड़ेट टू ब्लीचिंग पाउडर पानी को ब्लीचिंग पाउडर नो मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है वह आपको बताना है सभी लोग कमेंट किजिएगा पानी को दोस्तों ब्लीचिंग पाउडर नो मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है 44 नमबर कोश्चन सभी के द्वारा कमेंट आना चाहिए सभी लोग कमेंट करें ब्लीचिंग पाउडर कहने का मतलब दोस्तों क्या हो रहा है अगर हम लोग वाटर एज टू एड कर रहा है तो कौन से बन रहा है दोस्तों में इस क्यों पन रहा है प्लस में दोस्तों हो रहा है है यानि कहने का मतलब दोस्तों करिक्ट अंसर होगा ऑप्सन डी क्लोरीन जो है गैस निकलती है ऑप्सन डी करिक्टवगा नेक्स्ट कोश्चन पर आईए, नेक्स्ट कोश्चन आपसे पूछा जा रहा है, भीचाव दा फॉलिविंग डेजनोट सब्लिमेंट, निमने लिखित में से कौशा उधर पातज नहीं है दोस्तो, चार आपके सामने दिया गया है, सभी लोग कमेंट करें, इस कोश्चन का कर सब्लिमेशन बोला जाता है, उधर पातज बोला जाता है, ठीक है दोस्तो, ठोस से डारेक्ट गैस में अगर बन जाए, तो जो है उसको सब्लिमेट बोला जाता है, लेकिन आइस जो है ठोस से डारेक्ट गैस में नहीं बनता है, आइस को अगर दोस्तो मान लेते हैं, यह फ ठोस कंडिशन में है ठीक है ठोस में है दोस्तों इनिशल में ठोस में है तेहां पर सबसे पहले ठोस से क्या होगा यह लिक्वीड में कंवर्ट होगा लिक्वीड में कंवर्ट होगा उसके बाद दोस्तों गैस में कंवर्ट होगा कहने का मतलब ठोस से लिक्वीड उसके बाद गैस ओर आ लेकिन यह सब्लिमेट का कंडिशन नहीं है सब्लिमेट उधर पातज का कंडिशन है ठोस से डारेक्ट गैस पर बनेगा उश्षिश सब्लिमेट कहते हैं जो कि option एस कोश्चन का एक न्यूटन के बरावर होता है एक न्यूटन बरावर दस के पावर 5 यह दोनुं आपके याद करना होगा अक्षर पूछा जाता है तो यह है नहीं दोस्तो इसलिए all of none of this question का correct answer होगा next question पर यह next question आप से पूशा जा रहा ध्यान से देखेगा fluid is a substance which offer no resistance to change of तरल एक एशा पदार्थ है जो कि बदलने में किसी परकार का परतिरोधारोपित नहीं करता है दोस्तों वो कौन सा है वो जो है करेक्ट एंसर करना है करेक्ट एंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी चेप और साइज ऑप्शन का करेक्ट एंसर होगा fluid is a substance which offer no resistance to change of शेप ठीक है नेक्ट को बढ़ते है 48 नंबर कोश्चन पर यह कोश्चन को ध्यान से पढ़िए किसका कोई काई नहीं होता है दोस्तों यूनिट लिस्कों सा है सब्सक्राइब किजिएगा इस कोश्चन और करेक्ट एंसर होगा ऑप्शन भी रिलेटिव डेंसिटी का कोई यूनिट नहीं होता है नेक्ट कोश्चन पर यह 49 नंबर कोश्चन को ध्यान से देखी आपका स्क्रीन पर दिख रहा होगा काईनेमेटिक्स विस्कोसिटी ऑफ गैसे ऑन इंक्रीज ऑफ टेंप्रेचर गैसों कि शुद्ध गत्त की शांता तापमान के बढ़ने पर क्या होता है सब भी लो कमेंट कोश्चन पर दोस्तों ध्यान से देखिएगा कोश्चन को वाइड़ेज ए फाउंटेन पेन लीक इन एरोप्लेन फ्लाइंग एट हाइट अधी कुछ आए पर उड़ने वाले हवाई जहाज में श्याही वाले पेन लीक क्यों कर जाते हैं सबीलो कमेंट किजिएगा इसका म सब्सक्राइब दोस्तों करना हमें और इसका आप लोग टेलिग्राम पर जॉइन कर सकते हैं टेलिग्राम पर सब्सक्राइब कर लिए ताकि मैं जो भी वीडियो इस चैनल पर प्रवाइड करा हूँ इसका सीधा नोटिफिकेशन आपके मुवाइल सब्सक्राइब करें ताकि हर स्ब्सक्राइब को फायदा खोश के टेस्ट का टाइम मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं दोस्तों नाइन एम मोर्निंग नाइन पीएम इवनिंग आपका टेस्ट एक्जाम तक चलेगा कंटेनिव आप लोग देखते रहेगा आज जो है सम टेकनि दोस्तों इसे भी आपको सब्सक्राइब कर लेना है इस चैनल पर भी आपको दोस्तों लगाता है जौब से रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलता रहेगा शाथ साथ मास्टर वीडियो को वहां पर अप्लोड होता है दोस्तों और रिवीजन क्लासेज वाला वीडियो भी उस चैनल पर अप्लोड होता रहेगा तो आप लोग अस्टडी इंडिया अड़्डा विलॉक्स चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा ठीक दोस्तों मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद